हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। मैं आपका अपना Zoology मेंटोर एहसान हुसैन आज आपके सामने एक नया लेक्चर लेके आया हूँ। और thanks for comments, thanks for the love जो आपने पिछले वीडियो में दिया। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है, ये ऑन डिमांड टॉपिक है, because some of our subscribers ने uh, हमें मैसेज भी की थी और कमेंट्स में भी मेंशन किया था कि फिल्टर फीडिंग इन पॉलीचेटा या पॉलीकेटा इसको हम बोलते हैं, ये हमें आज पढ़ना है। तो चलते हैं आगे, देखते हैं आज हम क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि फिल्टर फीडर्स का मतलब क्या होता है। एक ऐसा food procurement in which food particles are directly and randomly streamed from water, यानी ये उनके लिए होता है जो बॉटम पे डेवलर है, सस्पेंड रह के अपना खाना क्या करते हैं, हासिल करते हैं, अपना न्यूट्रिशन हासिल करते हैं। तो आगे समझते हैं अच्छे से क्या आ, मसला है इन चीज का। तो तो गो टू नेक्स्ट स्लाइड हम जाते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड में क्या है, अगर आपको या आपको ये याद रखना है आज हम क्या-क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले एक ओवरव्यू देखेंगे पॉलीकेटा में आ, क्या होते हैं पॉलीकेट्स जो है वो कौन से एनिमल्स होते हैं, फिल्टर फीडिंग क्या होता है ये भी हम देखेंगे, मैकेनिज्म क्या है, अडेप्टेशंस क्या है और इसकी इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, और लास्ट में हम देखेंगे कि ये क्यों हमें पढ़ना है, हमें क्यों इसकी जरूरत है, हमें क्यों ये जानना जरूरी है। तो ये हम आ, अगली वाली स्लाइड में पढ़ेंगे। तो पहला हमारा रहने वाला है व्हाट आर पॉलीकेट्स। पॉलीकेट्स आपने आ, क्लास 11th में भी पढ़ा होगा या आपने आ, अपने सिलेबस करिकुलम में भी पढ़ा होगा कि जो पॉलीकेट्स है ये किससे बिलोंग करते हैं। They belong from phylum Annelida. कौन से? एनालिडा, यानी सेगमेंटेड वर्म्स। सेगमेंटेड वर्म, हाँ, जिससे कौन कौन से बिलोंग करते हैं। आपका अर्थवॉर्म लीजिए, आपका लीच लीजिए, आपका कौन सा बेटा जी नीरीस लीजिए। समझ आ रही मेरी बात? पॉलीकेटा जो है एक डाइवर्स क्लास है जिनमें मेरीन वर्म्स आते हैं, exhibited wide range of feeding strategy. देखो खाने के लिए यानी अपना न्यूट्रिशन हासिल करने के लिए, हाँ समझ आ रही मेरी बात, इनके पास वाइड डाइवर्सिटी है। ये कोई क्या करता है, कोई most of the intriguing feeding mode से फॉर एग्जाम्पल जिसमें फिल्टर फीडिंग आता है, वो भी एक आ, आ, क्या है इसको हम बोलेंगे एक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है इनका। समझ आ रही है मेरी बात? फिल्टर देखो होलोजोइक तो है लेकिन अलग अलग टाइप है। फॉर एग्जांपल हम इंजेस्ट करते हैं हाथ से, ये बॉटम पे ही क्या रहते हैं, डिवेल रहते हैं। Filter feeding is special feeding habit Adaptation that allows these organisms to extract food particles in food particle suspended in water, यानी जो सस्पेंड हो गए होते हैं। सस्पेंड मतलब आपने सस्पेंशन पढ़ा होगा, यानी एक आ, पानी के साथ मिल गए हो गए। इनका जो मेजरली जो खाना होता है वो जू प्लैंकटन या फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। देखो एक इस आ, आज के इस आर्टिकल में हम देखेंगे कि क्या एक ओवरव्यू किसके ओवरव्यू अपॉन द पॉलीकेटा, जो पॉलीकेट्स होते हैं उन वहाँ पर क्या, कैसे वो ग़िज़ा हासिल करते हैं, यहाँ पर हम देखेंगे। तो ये ये जी मैंने आपको पहले ही बोला नेरिस इससे एक इसकी बड़ी एग्जाम अच्छी से एग्जाम्पल मानी जाती है। और ये जो होते हैं ये प्रीडोमिनेंटली मैराइन ऑर्गेनिजम्स होते हैं और मैराइन हैबिटेट में ही पाते हैं और शैलो कोस्टल वाटर में भी ये आ, कुछ पाए जाते हैं। पॉलीकेट्स इनके पास बहुत सारी मॉर्फ मॉर्फोलॉजिकल डाइवर्सिटी ये बिलोंग करते हैं और feeding strategy is closely associated with ecological niches, यानी इनकी जो इनका जो ये फिल्टर फीडिंग मेथड जो है इसकी एक इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस भी है जो हम लास्ट में देखेंगे। तो, तो सबसे पहले देखेंगे कि क्या सस्पेंशन फीडिंग, इसको हम दूसरा नाम क्या बोलते हैं, सस्पेंशन फीडिंग। बिकॉज ये सस्पेंशन फीडिंग इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें हम क्या करते हैं, जो suspended food particles, for example हमारा फाइटोप्लैंक्टन लीजिए या डेट्राइट्स, जो डेट्राइट्स मतलब होता है मुर्दा, जो डेड डिकिंग होने के लिए होता है उसको भी, या जू प्लैंकटन जो होता है उनको हाँ ये खाते हैं, जो आ, पानी के साथ चलते रहते हैं, ये उन्हीं को ही खाते हैं। Polychaetes that employ filter feeding have evolved specialized structure behaviors to facilitate efficient food capture and ingestion. देखिए इन्होंने क्या किया है, देखो इनमें आपको अगर आप देखोगे ऐसा ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा, जहां पर क्या होता है एक एक साइड से पानी आता है और दूसरे पॉइंट साइड से निकलता है। और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ऐसे फिल्टर्स होते हैं जो क्या करते हैं, जो खाने को क्या करते हैं, ट्रैप करते हैं। समझ आ रही मेरी बात? और इसी को यहाँ फिल्टर फीडिंग बोलते हैं। और हम आगे जाए जानेंगे कि क्या-क्या मसला होता है इसमें। तो जैसे मैंने आपको बोला, इनको हम बोलते हैं क्या, इनको हम बोलते हैं एलिफॉर्म पैरापोडिया। एलिफॉर्म पैरापोडिया, इसका भी हम काम देखेंगे, आगे आगे देखते हैं। हाँ, इनका क्या काम है। देखो मैं जैसे मैंने बोला यहाँ से फ्लो आता है, यहाँ से निकलता है, और यहीं पर क्या होता है आपको याद रखना है, यहीं पर जो है फूड पार्टिकल फंस जाता है। तो मैकेनिज्म क्या है, मैकेनिज्म क्या होता है, देखो polychaetes employ different mechanism of filter feeding. देखो हाँ, जो फिल्टर फीडिंग के है उसके भी अलग अलग टाइप्स है। कैसे है, सबसे पहले जो है वो हमारा ब्रैंकियल फिल्टर फीडिंग।
ब्रैंकियल फीडिंग क्या होता है? देखो यहाँ पर आपको याद रखना है कि कुछ पॉलीकेट्स ऐसे भी होते हैं जिनके पास स्पेशल अपेंडेजेस होते हैं, जिनको हम बोलते हैं ब्रैंके या गिल्स बोलते हैं, जिसका काम क्या होता है, जो क्या काम करते हैं, दोनों वो रेस्पिरेशन भी करते हैं और फूड पार्टिकल्स को भी कैप्चर करते हैं। और ये जो है इन जो जो हमारे गिल्स होते हैं इनके ऊपर क्या होती है, सीलिया होते हैं, और जो क्या करते हैं, जो करंट करंट्स को जनरेट करते हैं अंदर। देखो फ्लो गया इधर, देखो आपको याद रखना है, एग्जाम्पल के साथ मैं आपको समझाऊंगा। देखो बच्चा, अंदर जब जाता है ना पानी, तो अंदर जो गिल्स है इनके पास सीलिया है। सीलिया की वजह से क्या है, मैंने आपको पहले लेक्चर में भी बोला, लोकोमोशन में बताया कि ये ओर्स लाइक होता है, ओर्स यानी चप्पू लाइक होता है, और चप्पू लाइक मूवमेंट की वजह से ये करंट्स क्या करते हैं, जनरेट करते हैं, और जिसकी वजह से flow of water and suspended particle towards mouth, जहां से किधर जाता है ये, यहाँ पर इसके माउथ में चला जाता है। इसकी एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगी फैन वर्म, जिसको हम सेबिला ऐसा सेबिला स्पीशीज जो है, या जिनको हम फेदर डस्टर वर्म्स है, ये ऐसा मोड ऑफ क्या दिखाते हैं, फिल्टर फीडिंग दिखाते हैं। दूसरा जो है वो है म्यूकोस नेट। क्या म्यूकोस नेट, इनकी एक यूनिक स्ट्रेटजी, ये क्या करते हैं, इसको हम म्यूकोस नेट फीडिंग बोलते हैं। अगर आपको पता हो ये क्या, ये स्टिकी म्यूकस जो कहाँ से आता है, आपको याद रखना है, सच एज पाल्प्स या tentacles which form a net like, और ये कहाँ से आता है आपको याद रखना है, ये म्यूकस बैग से आता है। समझ आ रही मेरे? अगर हम पीछे देखेंगे, हाँ जी ये वाला म्यूकस बैग, हाँ इसी म्यूकस बैग से क्या निकलता है आपको याद रखना है, इसी म्यूकस बैग से क्या निकलता है आपको याद रखना है, म्यूकस निकलता है, जो कहाँ, जो क्या एक नेट लाइक, जिससे क्या करते हैं, इंजेस्ट करते हैं अपने ट्रैपर फूड को। और ये कहाँ पर देखने को मिलता है आपको, क्रिसमस ट्री वर्म में देखने को मिलता है। इसके अलावा particle selection feeding, particle selection feeding क्या है, देखो ये जो है ये कुछ ही कुछ ही में होता है। यहाँ पर selective are in their feeding habitat, they possess special, इनके पास कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं जैसे मॉडिफाइड अपेंडेज या जाज होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, ये क्या अपना फेवरेट यानी फेवरेट यानी जो इसको पता है मुझे खाना है उसी को ही क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं। किससे, पानी से कैप्चर करते हैं। और इसकी वजह से क्या है, आ, ये अपना ऑप्टिमाइज कर सकते हैं अपना न्यूट्रिएंट इनटेक का, यानी अपना खाना आ, आना या खाना खा, खाए या ना खाए ये उस पर कंट्रोल कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल है सैंड वर्म्स को एलिटावेरिन्स भी बोलते हैं, और इसको हम दूसरा नाम बोलते हैं एम्प्लॉय पार्टिकल्स सिलेक्शन फीडिंग भी बोलते हैं। जो आ, आ, ये जो ये जो थे हमारे, ये तीन हमारे क्या थे, इसके अलग अलग टाइप्स थे। अगर देखिए कुछ एडेप्टेशंस है, क्या एडेप्टेशंस है, सबसे पहले देखो इनमें बहुत सारी एडेप्टेशन है, इवॉल्व, देखो टाइम टू टाइम, समझ आ रही मेरी बात। देखो एडेप्टेशन या एवोल्यूशन।
एडेप्टेशन बोलो या एवोल्यूशन बोलो, ये एक ही बात होती है। एडेप्टेशन देखो, एवोल्यूशन तो होता है यानी एक नई फीचर्स को अपने आप में ऐड करना। एडेप्टेशन भी वही होता है, यानी अपने आप को माहौल के अकॉर्डिंग डालना। समझ आ रही है मेरी बात? सिलरी ट्रैक्ट्स देखो किसी किसी में फ़िल्टर फीडिंग में क्या आई है, कुछ एडेप्टेशंस आई है। देखो पहले है सिलरी ट्रैक्ट्स और टेंटेकल्स। देखो कुछ के पास क्या होता है, वेल डेवलप्ड सिलरी ट्रैक्ट्स होते हैं। हाँ, क्या होते हैं, वेल डेवलप्ड सिलरी ट्रैक्ट्स होते हैं और टेंटेकल्स भी होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, ये क्या करते हैं, वाटर करंट्स को क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं। जैसे मैंने अभी बोला आपको यहाँ पर ब्रैंकियल क्या फीडिंग में, यहाँ पर क्या फेदर डस्टर वर्म्स में क्या होता है, यहाँ पर सीलिया होता है, जिसकी वजह से ये क्या करते हैं, आपको याद रखना है, सीलिया से वाटर करंट और लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो क्या करते हैं, वाटर करंट को क्या करते हैं, हाँ जी क्या करते हैं, हाँ वाटर करंट को जनरेट करते हैं, और जिसकी वजह से और क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं किसको, सस्पेंडेड पार्टिकल्स को। समझ आ रही मेरी बात? इसकी वजह से क्या होता है, अगर आपको याद रहे, टेंटिकल्स का काम क्या है, ये एक्ट करते हैं फ़िल्टर और कलेक्टर के, यानी ये कुछ ही ट्राइब टाइप को क्या करते हैं, को जिसको उसको पता है खाना है उसी को ही खाता है। इसके अलावा म्यूकस प्रोडक्शन है, म्यूकस बैग से म्यूकस निकलता है, इसकी वजह से नेट लाइक स्ट्रक्चर बनता है, जो मैंने अभी अभी आपको बोला। इसके अलावा आ, कुछ फिल्टरिंग स्ट्रक्चर्स है, सच एज फिल्टरिंग, आपको याद रखना possess special structure just like chaetae, bristles और फिल्टर्स को हम बोलते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, आ, जो फिल्ट्रेट है, जो इसको सिलेक्टिव करना है, समझा रही मेरी बात, इसको सिलेक्टिव करना है, वो इसको खा सिलेक्टिव को रिटेन करते हैं और बाकी को छोड़ देते हैं पानी के फ्लो के साथ। या ट्यूब बिल्डिंग, सम फिर इनके पास क्या होता है, ट्यूब्स होते हैं sir, made up of mucus, mucus से बनते हैं, सैंड से बनते हैं, या secreted by material, secreted material से कुछ भी कोई मटेरियल हो उससे बनता है। और ये जो ट्यूब्स है ये किसका काम करते हैं, बोथ शेल्टर्स का भी काम करते हैं और फिल्टरिंग अपैरेटस का भी काम करते हैं। जो the worm extend feeding structure such as tentacles, देखो इसमें क्या होता है, tentacles out of the tube होते हैं, और जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, फूड पार्टिकल्स को क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं while remaining safely enclose in their tube homes. I hope आप उसको ये समझ आया होगा। देखो इनकी मैंने मैंने आपको पहले ही बोला, लेक्चर के स्टार्ट में बोलता, इनकी कुछ क्या होती है, इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस होती है। सबसे पहले देखो फिल्टर फीडिंग के एक मैराइन इकोसिस्टम में क्या करते हैं, बैलेंस लाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स है ये इनको खाते हैं और इसकी वजह से ट्रांसफर ऑफ एनर्जी होती है।
और इसके अलावा ये न्यूट्रिएंट्स को ओशन क्रस्ट पे रहने नहीं देते हैं, ये आपको याद रखना है। आ, ये फाइटोप्लैंक्टन पॉपुलेशन को कंज्यूम करने के लिए या रिसाइकलिंग ऑर्गेनिक मैटर्स को क्या कंज्यूम या रिसाइकल करने में बहुत वाइटल रोल प्ले करते हैं। या इसके अलावा ये फूड सोर्स भी आ, दूसरे ऑर्गेनिज्म के लिए है। फॉर एग्जांपल हमारे फिशेस लीजिए या हमारे कुछ क्रस्टेशियंस होते हैं, क्रस्टेशियन दोस्त होते हैं जैसे उनके लिए क्या करते हैं, खाना का काम करते हैं। समझ आ रही मेरी बात? और इनके बेस पे ये एक फूड वेब भी बनाते हैं। तो कंक्लूजन में क्या है, ये एक अच्छी सी क्या है, पॉलीकेट्स में अच्छी सी एडेप्टेशन आई है। इन्होंने अपने आप को क्या किया है, अपने आप को इसी के अकॉर्डिंग डाला है, यानी इनको आप सस्पेंडेड फूड पार्टिकल्स ही खाना है। समझ आ रही है मेरे? वेदर ब्रैंकियल फीडिंग या म्यूकस नेट फीडिंग या आ, किसी किसी भी मेथड से खाए, हाँ समझ आ रही है मेरी बात? वो ब्रैंकियल क्या होता है, सॉरी वो फिल्टर फीडिंग मेथड ही होता है। Polychaetes are different specialised structure. देखो इसकी वजह से इनमें क्या आया है, न्यूट्रिशन इंटेक को भी ये का, का क्या कर सकते हैं, ये का, का क्या करते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। समझ आ रही मेरे? हाँ, their contributions to marine ecosystem as as primary consumer. जैसे हम में आपको याद रखना है, जैसे एक ग्रास लैंड फीडिंग फीडिंग चेन में या फीडिंग क्या बोलते हैं फूड चेन में क्या होता है, एक हर्बीवोर क्या करता है, एक प्राइमरी कंज्यूमर का काम करता है। वैसे ही मैराइन इकोसिस्टम में ये किसका काम करते हैं, मैरा किसका, प्राइमरी कंज्यूमर का, और न्यूट्रिएंट रिसाइकल यानी एक डिकम्पोजर्स का भी काम करते हैं। इतना आपको समझ आया। तो further research into diversity and adaptation of these will be depend upon. देखो ये जो बाकी चीजें हैं, देखो बच्चा आपको एमएससी में एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा एनिमल डाइवर्सिटी, वहाँ पर आपको ये पूरा आपको इस पे इसके ऊपर रिसर्च करना है। यहाँ पर आपको आ, कोई पीएचडी इसमें नहीं करनी है, आपको सिर्फ ये सीखना है कि क्या होता है। तो I hope आप सब लोगों को समझ आया होगा। तो आ, ये हमारे आ, देखो ये जो हमारा ये टॉपिक है ये हमारा खत्म हो गया। ये छोटा सा टॉपिक है। आ, अगर आपको इस चैप्टर की नोट्स या किसी भी चीज़ के नोट्स चाहिए तो मैं एक पीडीएफ बना रहा हूँ जिसमें जितना भी मैंने पढ़ाया है उसमें मैंने वो इंक्लूड किया है। वो आप आपको तभी मिलेगी जब आप हमारी आ, किस पे करोगे, हमारी टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड करो, सॉरी क्या करोगे आप उसको ज्वाइन करोगे, आ, तो आपको मैं वहीं पर वो क्या करूँगा, शेयर करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then अल्लाह हाफिज़।